ओम शान्ति आपका प्रश्ण है ज्ञान क्या है किसे और क्यों चाहिए ज्ञान अर्थात जानकारी किसकी जानकारी उस सत्य की जो स्वयम सत्य परम्पिता परमात्मा आकर दे रहे जिस सत्य को जानकर हर आत्मा सत्य के मार्ग पर चवती है और इस संसार को नर्क से स्वर्ग बनाती है और संसार के सर्व दुखों से मुक्त हो जाती है ये ज्ञान केवल और केवल परम्पिता परमात्मा ही दे सकता है बाकी तो इस दुनिया में एतनी बुख्स भरी पड़ी है एतनी बड़ी बड़ी लाइब्रेरी भरी पड़ी है जिन में वो सत्य ग्यान नहीं जिसके लिए विद्याले में जाकर सबी विद्यार्थी रोज प्रेयर करते हैं दयाकरदान विद्या का हमें परमात्मा देना तमसो मा जोतिर गमे आलो कितपत करो हमारा वो प्रकाश वो ज्ञान का प्रकाश हमें दो जिसे हम परमपिताप परमात्मा से मांगते हैं जिसके लिए सामानिय साधरन बाशा में भी कहा जाता है कि भगवान जब अकल बाट रहे थे तो तुम कहां सुए हुए थे तो जरूर कभी भगवान ने ग्यान बाटा होगा कब ग्यान बाटा पता है और वो ग्यान चाहिए किसको क्या इस शरीर को ग्यान की जरूत है क्या शरीर ग्यान लेता है आत्मा इस शरीर से निकल जाए कितना भी मर्जी ग्यान सुनाओ ये शरीर एक अक्षर भी नहीं सुन सकता ये बहुत अच्छी तरह से समझना है एक भी अक्षर नहीं सुन सकता ये शरीर किसी भी प्रकार से उसे अपने जीवन में अमल नहीं ला सकता ये शरीर आत्मा ही सुनती है आत्मा ही पढ़ती है आत्मा ही देखती है आत्मा ही उसको अपने जीवन में अमल में लाती है आत्मा नहीं है तो ये शरीर कुछ भी नहीं कर सकता ये ग्यान एश्वर ये ग्यान आत्मा को चाहिए क्यों चाहिए तीसरा क्वेश्चन आपके बुचा क्यों चाहिए क्योंकि उस सत्य ग्यान से मिलती है मुक्ती और जीवन मुक्ती और हर आत्मा को मुक्ती जीवन मुक्ती की जरूरत और मिलनी भी है हर कल्प मिलती है तो हर आत्मा को वो सत्य ग्यान लेने के लिए परमपिता परमात्मा से जो सारा कल्प प्रेर करते आए ढूंडते आए आप वो मिल रही है जिसके लिए आप अपने नजदीक के किसी भी प्रजापिता ब्रह्मा को मारिस इश्वरिये विश्व विद्या लेके सेवा स्थान को संपर्क करेंगे और यदि आपके मन में कोई प्रशन हो तो 9213106986 पर केवल टेलिग्राम करेंगे 9650692270 पर केवल पर्शेप करेंगे वनें और केंगे